Hello students, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community. और आज आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूं हमारे legal service authorities act 1987 की सीरीज का एक और वीडियो लेक्चर। आज हम किस बारे में बात करेंगे? आज जरा हम थोड़ा सा फाइनेंस की तरफ बढ़ते हैं। आज थोड़ा सा पैसों के बारे में बात करेंगे जिसकी जरूरत हर किसी को है। यानी कि अगर आप एक इंडिविजुअल हैं, एक प्राइवेट इंडिविजुअल है, तो भी आपको ऑपरेट करने के लिए पैसों की जरूरत है, और अगर आप एक बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है तो भी जरूरत आपको पैसों की ही पड़ेगी। और स्पेशली अगर आप लीगल एड की बात कर रहे हैं, यानी कि आप लोगों को लीगल सहायता दे रहे हैं, तो आपको पैसों की जरूरत कुछ ज्यादा ही पड़ेगी। तो आज हम legal service authorities act के अंडर में पढ़ेंगे उन प्रोविजंस के बारे में जिसके अंडर में अथॉरिटीज यानी कि state legal service authority, national legal service authority और डिस्ट्रिक्ट legal services authorities जो हैं वो अपने फाइनेंस को कैसे मैनेज करती हैं, उनके पैसे कहाँ से आते हैं, किस तरह से वो अपने खर्चों को निकालती हैं, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। ये कहाँ दिया हुआ है? ये chapter 5 of national legal service authorities act में दिया हुआ है। इससे पहले हमने क्या पढ़ा था? इससे ठीक पहले वाला अगर आप वीडियो देखेंगे तो उसके अंडर में हमने चैप्टर 4 को डील किया था, जिसमें था सेक्शन 12 और 13 legal service authorities act का। 12 किसके बारे में बात कर रहा है सर? 12 बात करता है उन लोगों के बारे में जो लीगल एड के लिए एलिजिबल हैं, यानी कि उन स्पेसिफिक लोगों के बारे में जिनको लीगल एड मिल सकती है। और चैप्टर 13 बात करता है कि उन लोगों को लीगल एड दी जाए। और एक और एक्सप्रेस प्रोविजन अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। अब हम यहाँ पे कहाँ से शुरू करेंगे? हम शुरू करेंगे चैप्टर 5 से, जिसका शुरुआत होता है सेक्शन 14 से। तो आज के इस वीडियो लेक्चर को बिना डीले के आगे बढ़ाते हैं। बहुत छोटा सा पार्ट है, इसको आप केवल सुन लेंगे तो भी आप समझ जाएंगे, इसलिए आपको कुछ ऐसा हेक्टिक नहीं है जिसका आपको लोड लेने की जरूरत है। आगे बढ़ते हैं। तो हम पढ़ रहे हैं चैप्टर 5 के अंडर में फाइनेंस, अकाउंट्स एंड ऑडिट, यानी कि फाइनेंस मतलब मनी रिलेटेड मैटर, अकाउंट्स मतलब जिन अकाउंट्स में उन मनी को रखा जाता है, और ऑडिट मतलब जब आपके पास पैसे हैं उनको किसी अकाउंट में रखा जा रहा है और उनको खर्च किया जा रहा है तो समय समय पे उसका ऑडिट होना जरूरी है। तो उस प्रोविजन के बारे में भी हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। सेक्शन 14 को रीड आउट करते हैं। सेक्शन 14 बात करता है grants by the central government, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करेगी, जो ग्रांट्स देगी उसके बारे में बात करी जा रही है। जैसा कि हमको पता है ये एक सेंट्रल बॉडी है, यानी कि नालसा, सालसा ये सब सेंट्रल गवर्नमेंट के एक्ट के द्वारा बनाए गए हैं। और नालसा डायरेक्टली किसके अंडर में आती है? सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में आती है। सालसा और डालसा जो है वो स्टेट गवर्नमेंट के अंडर में आती है। यानी कि एक बात क्लियर हो गई कि नालसा को आने वाले सारे फंड कौन देगा? सेंट्रल गवर्नमेंट देगी। और इसके बारे में बात यही करी गई है कि the central government shall after the due appropriation made by the parliament by law in this behalf pay to the central authority by way of grants such sums of money as the central government may think fit for being utilised for the purpose of this act. यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है, जो उसको फिट लगेगा, जो उसको सही लगेगा, जितना ग्रांट उसको देने सही लगेगा, पार्लियामेंट के रूल बनने के बाद से वो उतना ग्रांट किसको देगी? यहाँ पे लिखा हुआ है सेंट्रल अथॉरिटी, इसका मतलब है नालसा को जितना उस इस एक्ट के फुलफिलमेंट के लिए नालसा को जरूरत पड़े उतना पैसा कौन देगा? सेंट्रल गवर्नमेंट नालसा को देगी। सेक्शन 14 केवल इतनी ही बात करता है, ग्रांट्स मतलब कि वो पैसे, वो एड, वो सम, वो मनी, उसके बारे में बात करी गई है। अगले सेक्शन में जंप करते हैं। सेक्शन 15 बात करता है नेशनल लीगल एड फंड की। ये किस बारे में बात कर रहा है? नेशनल शब्द आ गया, इसका मतलब क्या है? नेशनल legal service authority को डील कर रहा है। ये क्या कह रहा है? द सेंट्रल अथॉरिटी यानी कि नालसा The central authority shall establish a fund to be called as National Legal Aid Fund and there shall be credited thereto. यानी कि सेंट्रल अथॉरिटी यानी कि नालसा एक फंड बनाएगी जिसका नाम होगा national legal aid fund. National सबसे आप समझ जाइए कि नालसा के द्वारा क्रिएट किया जाएगा, याद रखने का एक आसान तरीका हो सकता है। और इसमें वो सम डालेगी मनी के कौन से, वो सारे के सारे पैसे जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने सेक्शन 14 के अंडर में दिया था। सेक्शन 14 में हमने पढ़ा था कि सेंट्रल गवर्नमेंट पैसा देगी, जो भी वो पैसा देगी वो इस फंड के अंडर में नालसा को डालना होगा। बी क्या कह रहा है, any grant or donations that may be made to the central authority by any other person for the purpose of this act. जैसे कि आपको पता है कि वो लीगल एड के लिए काम करते हैं, तो इसलिए इस ऑर्गेनाइजेशन में इस जगह पे आप कुछ पैसा डोनेट करना चाहें तो कर सकते हैं, अगर आप सोसाइटी को बेनिफिट के लिए कुछ हेल्प करना चाहते हैं, वो कितना भी अमाउंट हो सकता है। तो ऐसे जो भी डोनेशंस आएंगे वो टाइम टू टाइम क्या हो जाएंगे, नेशनल लीगल एड फंड में डाल दिए जाएंगे। और पार्ट सी क्या कह रहा है, any amount received by the central authority under the orders of any court from any other source, यानी कि कोर्ट के ऑर्डर से किसी और सोर्स से जो पैसा आए, ये कैसे हो सकता है? अब मान लीजिए किसी पार्टी के ऊपर कंपनसेशन डाल दिया या किसी सॉरी किसी पार्टी के ऊपर इंपोज कर दी पेनाल्टी कि आपने ये गलती करी इसलिए आप पचास हजार रुपए देंगे और वो पचास हजार रुपए आप क्या करेंगे, नेशनल लीगल एड फंड में या नेशनल legal service authority को एज अ डोनेशन देंगे, ये आपकी पेनाल्टी है। इस तरह के जो पैसे हैं ये भी कहाँ जाएंगे, नेशनल लीगल एड फंड में जाएंगे। ठीक है सर। अब उसके बाद क्या है, सब क्लॉज टू किस बारे में बात कर रहा है? सब क्लॉज टू कह रहा है the national legal aid fund shall be applied for meeting, यानी किन चीजों को, किन जरूरतों को पूरा करने के लिए national legal fund, national legal aid fund का इस्तेमाल किया जाएगा, वो यहाँ पे लिखा हुआ है। The cost of legal services provided under this act including grants made to state authorities, यानी कि जो भी लीगल सर्विस देने का खर्च है उसको मीट किया जाएगा और उसके साथ ही साथ क्योंकि नालसा सुपीरियर बॉडी है तो सभी सालसास को वो क्या करती है, एड के लिए पैसा देती है, वो पैसा भी दिया जाएगा। और क्या कह रहा है, the cost of legal services provided by the Supreme Court legal services committee. NALSA के अंडर में कौन काम कर रही है, सारी स्टेट अथॉरिटीज भी काम कर रही है और साथ ही साथ Supreme Court legal service committee, जिसके बारे में हमने पढ़ा था कि सुप्रीम कोर्ट के लिए एक अलग से कमेटी बनाई गई क्योंकि वो सिर्फ नालसा से गवर्न नहीं हो सकता है, तो उसके खर्च को भी उठाएगा कौन, नालसा। कहां से उठाएगा, नेशनल लीगल एड फंड से उठाएगा। और क्या है, any other expenses which are required to be meet by the central authority, और इसके अलावा बाकी जो भी खर्च नालसा के होंगे, जिस भी प्रकार के वो खर्च होने हैं, वो time to time case to case vary करेगा, उन खर्चों को भी नेशनल लीगल एड फंड से किया जाएगा मैनेज। इसका मतलब है नालसा के सारे खर्च कहाँ से हो रहे हैं, नेशनल लीगल एड फंड से हो रहे हैं। आगे बढ़ते हैं sir, state legal aid fund, मैं आपको अभी से बता देता हूं, हम तीन फंड के बारे में पढ़ेंगे, national legal aid fund, state legal aid fund और डिस्ट्रिक्ट लीगल एड फंड। इसमें तालुक लीगल सर्विस कमेटी के बारे में क्यों नहीं बात करेगी, क्योंकि मैंने आपको बताया था अथॉरिटी और कमेटी में फर्क होता है। अथॉरिटी एक सुपीरियर पोजीशन को होल्ड करती है, तो जो अथॉरिटीज हैं वो कमिटीज को क्या करेंगी, फंड ग्रांट करेंगी। सेक्शन 16 की तरफ बढ़ते हैं, स्टेट लीगल एड फंड, इसको रीड करने की कोशिश करते हैं। A state authority shall establish a fund to be called as the state legal aid fund and there shall be credited thereto, यानी कि स्टेट जैसे नालसा में बना था वैसे सालसा यहाँ बनाएगी।
All sum of money paid to it और any grants by central authority for the purpose of this act, यानी कि नालसा के द्वारा दिया गया कोई भी ग्रांट और बाकी का जो पैसा इनके पास आ रहा है वो इस स्टेट लीगल एड फंड में चला जाएगा। Any grant और donation that may be made to the state authority by the state government by any person for the purpose of this act, यानी कि कोई भी ग्रांट जो कि स्टेट गवर्नमेंट दे रही है, कोई भी पैसा या कोई भी डोनेशन जो कि कोई पर्सन दे रहा है सालसा को, वो भी इस अकाउंट में जाएगा। उसके साथ ही साथ any other amount received by the state authority under the orders of any court, यानी वही सेम चीज नालसा को जैसे कोई कोर्ट ऑर्डर कह के कह सकती है कि भाई आप नालसा में इतना पैसा डालिए, वैसे ही वो कह सकती है कि आप सालसा में इतना पैसा डालिए। ठीक है सर। अब state legal aid fund shall be applied for meeting, यानी कि वो खर्च कहाँ किया जा सकता है, the cost of function referred to in section 7। Section 7 में जो भी चीजें दी हुई हैं, यानी सालसा के बारे में जो बात हुई है, सालसा के फंक्शंस के बारे में बात करता है सेक्शन 7, उसमें जो भी चीजें दी गई हैं उन फंक्शंस को फुलफिल करने के लिए उन पैसों का खर्च किया जा सकता है। The cost of legal services provided to legal high court legal services committee, जैसा मैंने बताया था एक supreme court legal services committee, एक high court legal services committee है। सालसा के अंडर में high court legal services committee है, तो उसके सारे सारे के सारे खर्चों का कौन उठाएगा, स्टेट legal service authority उठाएगी स्टेट लीगल एड फंड से। और क्या है, C any other expenses which are required to be met by the state authority, यानी कि स्टेट अथॉरिटी सालसा को और जो भी खर्च आ रहे हैं उन खर्चों के लिए जो भी एक्सपेंसेस हैं वो यहां से बेयर वो करेगी। आ जाते हैं अगले सेक्शन पे सर। अगला सेक्शन क्या कह रहा है, district legal aid fund. Every district authority shall establish a fund to be called as district legal aid fund, यानी कि डालसा में क्या होगा, डिस्ट्रिक्ट लीगल एड फंड होगा। और क्या कह रहा है, all sum of money paid और any grants made by the state authority to the district authority for the purpose of this act, यानी कि सारे के सारे वो पैसे जो कि स्टेट legal service authority ने डालसा को दिए हैं, क्योंकि सुपीरियर कौन है यहाँ पे, सालसा है। नालसा था सबसे ऊपर, फिर सालसा, फिर डालसा। तो डालसा को सालसा ने जितने भी अमाउंट दिए हैं वो अमाउंट कहाँ पे हो जाएंगे, इस पर्टिकुलर फंड में चले जाएंगे। Any grant or donation that may be made to the district authority by any person with the prior approval of state authority for the purpose of this act, यानी कि डोनेशन देगा, लेकिन एक चीज यहाँ पे क्या आ गई, प्रायर अप्रूवल की, यानी कि कोई भी ग्रांट या कोई भी डोनेशन जो डालसा को दिया जाना है लेकिन वो सालसा के अप्रूवल के बिना नहीं होगा। क्यों? क्योंकि डालसा एक सुपीरियर, सुपीरियर बॉडी नहीं है, सालसा उसकी सुपीरियर बॉडी है, सारे डिस्ट्रिक्ट के डालसाज उसके अंडर में आते हैं। तो स्पेसिफिकली उसमें कोई करप्शन के क्लॉज को बचाने के लिए कि ऐसा कोई ना करे, मिसयूज ना करे, इसलिए इस क्लॉज को डाला गया। और any other amount received by district authority under the orders of any court, यानी कि कोर्ट के ऑर्डर से जो भी अगले अमाउंट मिले उनके बारे के, उनके खर्च के बारे में बात कर रहा है। डिस्ट्रिक्ट लीगल एड फंड कहाँ अप्लाई किया जाएगा, सेक्शन 10 और 11 बी में, यानी कि तालुक लीगल सर्विस कमेटी, और कहाँ पे सेक्शन 10 बात करता है फंक्शंस ऑफ डालसा के बारे में, और सेक्शन 11 बी बात करता है functions of taluk legal service committee. जैसे एक चीज ध्यान में रख लीजिए, नालसा के अंडर में आती है supreme court legal services committee, SALSA के अंडर में आता है high court legal services committee, और डालसा के अंडर में आता है तालुक legal services कमेटी। उसी तरह तालुक legal services कमेटी के एक्सपेंसेस को बेयर करने के लिए और any other expenses which are required, और भी जो एक्सपेंसेस जो रिक्वायर्ड है उनको मीट करने के लिए ये काम किया जा सकता है। जल्दी से आते हैं सेक्शन 18 पे। सेक्शन 18 थोड़ा सा बड़ा लग रहा है लेकिन है कुछ भी नहीं, जल्दी से इसको पढ़ने की कोशिश करते हैं। ये आखिरी सेक्शन है इस चैप्टर का।
कह रहे हैं the central authority, state authority और डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी, यानी कि सालसा, नालसा और DALSA, hereinafter referred in this section as the authority, as the case may be, shall maintain a proper account and other relevant records and prepare an annual statement of accounts including the income and expenditure account and the balance sheet in such form and in such manner as is prescribed by the central government in consultation with the Comptroller and Auditor General of India. Comptroller and Auditor General of India के बारे में अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा आर्टिकल 148 को जाके आप पढ़िए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, वहां पे इनके एस्टैब्लिशमेंट के बारे में बात किया, इनके फंक्शन के बारे में 149 में बात करी गई है, वो अभी हम नहीं पढ़ते हैं। अभी हम इस बारे में बात करते हैं। ये कह रहा है कि आपको इतना पैसा दिया जा रहा है, नालसा कोई छोटी बॉडी नहीं है, सालसा कोई छोटी बॉडी नहीं है, बहुत बड़ी बॉडी है, बहुत सारे पैसे आते हैं इनके पास। इसीलिए हर एक गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन की तरह इनको भी रिकॉर्ड्स मेंटेन करने हैं, एक्सपेंडिचर के, गेन के, लॉसेस के, एक बुक मेंटेन करनी है। क्या लिखा हुआ है, relevant record and prepare annual statement of accounts, यानी कि जो भी इनका अकाउंट है, जो भी इनका पैसा है, उसका एक एनुअल स्टेटमेंट इनको मेंटेन करना होगा। सबसेक्शन 1 केवल इतनी बातें कर रहा है। सबसेक्शन 2 कह रहा है the accounts of the authority shall be audited by the Comptroller and Auditor General of India at such intervals as may be specified by him and any expenditure incurred in connection with such audit shall be payable by the authority concerned to the Comptroller and Auditor General of India. Subsection 2 केवल इतना कह रहा है कि Comptroller and Auditor General of India जो होंगे वो समय समय पे जो वो समय डिसाइड करेंगे कि कितने इंटरवल्स पे वो जाके क्या करेंगे, उसके जो बुक्स हैं, उसके जो ऑडिट्स हैं उसको ऑडिट करेंगे, उनके रिकॉर्ड्स को ऑडिट करेंगे, उनके खर्चों को ऑडिट करेंगे, और ये टाइम पीरियड वो खुद डिसाइड कर सकते हैं। और साथ ही साथ क्या जा, किया जा रहा है, और जो भी एक्सपेंडिचर इनकर होगा उस पर्टिकुलर उसको करने में, उस पर्टिकुलर ऑडिट को करने में उसको कौन बेयर करेगा, उसको वो पर्टिकुलर अथॉरिटी ही बेयर करेगी। यानी नालसा के ऑडिट करने के लिए जो खर्च उठाना पड़ेगा कॉम्प्ट्रोलर जनरल को, वो खर्च न-, अ, वो उसके, उसके लिए पेएबल नालसा ही होगी, नालसा ही वो पैसे देगी किनको, सीएजी को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं सर। सबसेक्शन 3 कह रहा है the Comptroller and Auditor General of India and any other person appointed by him in the connection with the auditing of the accounts of an authority under this act shall have the same rights and privileges and authority in connecting with such audit as the Comptroller and Auditor General of India has in connection with the auditing of the government accounts, and in particular shall have the right to demand the production of books, accounts, connected vouchers and other documents and papers, and to inspect any of the offices of the authorities under this act. केवल इतनी सी बात कह रहा है कि Comptroller and Auditor General of India India में एक है, वो हर जगह पे नहीं हो सकते, तो वो अपने जूनियर और सबॉर्डिनेट्स को क्या करेंगे, भेजेंगे कि आप जाके करिए। तो उस जूनियर और सबॉर्डिनेट के पास वो सारी पावर होंगी जो एक सीएजी के पास होती हैं, और वो किसी भी बुक, रिकॉर्ड या किसी भी नोटिफिकेशन का डिमांड कर सकता है और उसको उसी तरह से ट्रीट किया जाए जैसे कि सीएजी खुद चल के आए हैं। और क्या कह रहा है, the account and authorities as certified by the Comptroller and Auditor General of India और any other person appointed by him in this behalf together with the auditor report thereon shall be forwarded annually by the authorities to the central government और the state government as the case may be. यानी कि ये भी जो भी ऑडिट होगा, इसकी रिपोर्ट सेंट्रल गवर्नमेंट और state government as the case में भी, एज द केस में भी मतलब सेंट्रल अथॉरिटी यानी कि नालसा की बात है तो सेंट्रल गवर्नमेंट को भेजेंगे, सालसा की बात है तो स्टेट गवर्नमेंट को भेजेंगे। एक रिपोर्ट स्टेट गवर्नमेंट की किसको भेज सकते हैं, सालसा की एक रिपोर्ट कहाँ भेज सकते हैं, स्टेट गवर्नमेंट के अलावा नालसा में भी भेजी जा सकती है कि सर आप भी देख लीजिए क्या चल रहा है आपके नीचे। और क्या कह रहा है, the central government shall cause the account and the audit report received by it under sub section 4 to be laid as soon as may be after they they are received before each house of parliament. क्या कह रहा है ये, कह रहा है कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो अकाउंट एंड ऑडिट रिपोर्ट जो है सब सेक्शन 4 में जिसकी बात करी जा रही है <clears throat> ऐसे उनको जल्द से जल्द मिल जाए ताकि पार्लियामेंट के सेशन में वो यूजफुल हो जाए। केवल इतनी बात कर रहा है ये कह रहा है कि पार्लियामेंट के सेशन में यूजफुल होने के लिए, क्योंकि कोई सवाल पूछ सकता है, किसी सवाल का आपको जवाब देना पड़ सकता है, तो ऐसे केस में सब सेक्शन जो है वो ये 5 काम करेगा और साथ ही साथ ईच हाउस ऑफ पार्लियामेंट में ये जो रिपोर्ट है वो ले डाउन करी जा सके। The state government shall cause the accounts and the audit report received by it under subsection 4 to be laid as soon as may be after they received before the state legislature. यानी कि जो स्टेट लेजिस्लेचर है सालसा के केस में उनके पास एज सुन एज पॉसिबल भी ये रिपोर्ट पहुंचानी होगी। तो ये हमारा Chapter 5 यहाँ खत्म हुआ। इसमें हमने क्या पढ़ा, सबसे पहले हमने पढ़ा नेशनल लीगल एड फंड के बारे में, उसके बाद हमने पढ़ा स्टेट लीगल एड फंड के बारे में, उसके बाद हमने पढ़ा डिस्ट्रिक्ट लीगल एड फंड के बारे में। फिर हमने ये पढ़ा कि कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल जो होते हैं वो ऑडिट करते हैं उन फंड्स, उन पैसों को जो कि इस पर्टिकुलर अथॉरिटी के पास होते हैं, यानी कि state legal, state legal service authority, national legal service authority और district legal aid, legal services authority, इनके पास ये राइट है और ये लोग इसको एक्सरसाइज कर सकते हैं। यानी कि ये कुछ इतना हेक्टिक सेक्शन नहीं था, इसमें आपसे बहुत ज़्यादा कुछ क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो वो ये हो सकते हैं कि सीएजी के राइट क्या है ऑडिट करने के लिए, और दूसरा ये पूछा जा सकता है कि सालसा या डालसा को जो एड है यानी जो ग्रांट है वो कौन सी अथॉरिटी देती है, या क्वेश्चन ऐसा बन सकता है कि high court legal services committee, यानी कि जो तीन कमेटी हैं, supreme court legal service committee, high court legal service committee और तालुक legal services कमेटी, इनके ग्रांट किस किस के पास से आते हैं। क्वेश्चन सिर्फ इतना ही बन सकता है इससे, तो आप इसी के पर्सपेक्टिव से पढ़िए। हमारा अगला जो वीडियो आएगा इसमें वो आएगा लोक अदालत के ऊपर, और वो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने जा रहा है, इसलिए आई विल सजेस्ट कि आप उसको मिस ना करें। जैसा कि आप देख भी सकते हैं यहाँ पे आपको लोक अदालत मिल जाएगा Chapter 6 में, उसके बारे में हम पढ़ेंगे अगले वीडियो लेक्चर में। तब तक के लिए अगर आप चाहें तो आप हमारे पिछले वीडियोस को देख के अपने इस पोर्शन को रिवाइज कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया हो। अगर आया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप हमारे लीगल अपडेट्स को मिस ना करें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ बहुत ही जल्द। Thank you and have a good day.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।